एलो फ्रेंड्स कैसे हैं आयो बच्छे हुई तो फ्रेंड्स जैसे कि मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर गयाता रहता हूं तो ऐसे ही आज एक कंटेंट और है तो आप देख सकते हैं हमारे पास एक नोकिया का फोन है नोकिया 6.1 प्लस यह मॉडल है जैसे कि आप देख सकत यह हमारा 6.1 में आपको जूम करके दिखाना चाहूँगा यह देखे टी यह 1083 मॉडल है जो कि इसका 6.1 प्लस है मॉडल नंबर है तो इसकी यह हैंग ओल लोगो पे हैं तो इसको हम प्रॉलम को सट आउट करेंगे तो एक मिनट तक रखते हैं देखते हैं क्या पता बूट हो रहा हो और कोई भी मैं अपने चैनल में फिक वीडियो नहीं बनाता हूं जैसा कि आप हमेशा जानते ही है तो वैसे ही मैं आज आपके लिए कंटेंड ले करके आऊ और यही काम मैं आपको करके दिखाने वाला हूं तो आप देख सकते यह अभी भी लोगों पे हैं तो थ इस वीडियो को लाज तक देखेगा और हमारे चैनल में भी आप नहीं आया हैं तो लाइक और सब्सक्राइब करिए जिससे कि हमारे नए वीडियो आपको तुरंद मिलेंगे तो अब देख सकते हैं यह भी भी लोगों पे हैं तो चली स्टेब बास टेब इसके सलूसन को कर करते हैं तो भी डिंटो को लाज तक जनुर देखियेगा cheap तो फ्रेंड्ड जैसा कि आपने देखा मैंने आपको सारी चीजेиваем पर करके दिखाई दिए हैं तो हमें युएमटी यूज़् करने वाला हूं और युएमटी यूस करके आपको सारी चीजेGenे हापके Beim करके दिखाने वाला हूं यूम्टी से इसको हम सबसे पहले फ्लैसी करते हैं जैसा कि आपको पता है सारी चीजें तो सबसे पहले तो हम इसे फ्लैसी करेंगे उसके बाद देखते हैं कि इसमें प्रॉडम सॉल होता है कि नहीं तो यूम्टी का क्यूसिफायर हम फ्रेंड्स को नो हमें से खोल रहे हैं, उम्टिक्स कीुसिफायर हमें से खोल रहे हैं और सारी चीज़े आपको इहापे करकर दिखाएंगे व क्यिता है स्मस्प्राइए और ये मारे खोल छुका है और मैं यह चीज Kath शूर और यहापी है है यहां पर हमने इसकी डाउनलोड करके रखी हुई है आप इसकी फ्लैस फाइल को देख सकते हैं मैं डिस्क्रिप्शन की लिंक में डाल दूँगा आप वहां से जा करके वहां पर देख सकते हैं तो यह रॉप प्रोग्रमर हमारी फाइल यहां पर फ्रेंट तो चलिए और ए सब्सकाइ चाहरे जिए और हम तो सब्सक्र चीजेख करने ही वालिंगा है और आप देख सकते हैं मोडम के जया होती है यह हमारी हैै महने की फाइल होती है जो जो हिस्टोूल को सब्सक्रिक मीया i kaip benefic तो फ्रेंड जैसा कि आपने देखा हमने युम्टी से किया युम्टी में एरर आ गया मतलब फ्लैसिंग हो गया को एरर नहीं आया तो हम यह वफाई से कर रहे हैं और वफाई से हमने में से को निकाल का इडेंटिफाई कर दिया है तो सारी चीजे आप देख सकते हैं पर यह 90 परशन कंज्यूम है इसलिए हम कभी भी कितना भी एरर करें तो हमारा एक्षर आएगा तो फ्लैस नहीं हुआ और फ्लैसिंग के बाद वह एरर आ रहा है तो 100% उसमें 90% आईसी कंजूम हो गई थी 90% हेल्थ कंजूम हो चुका था तो अब यह बैक अप हमारा रीड हो जाएगा फ्रेंड्स उसके बाद हम सारी चीज़ स्टैब बाइ स्टैब करने वाले हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं यह मारा बैक अप हो रहा है उसके बाद हम इसके बैक अप फाइल को एक डंप है जो कि हम इसका डंप का बैक अप ले रहे हैं और जैसे ही हो जाएगा हम यह पर काम करने वाले हैं तो अपने पार्ट में जाने के बार हम इसकी नेटवर्क की फाइल और आइमिया की फाइल को रीड करेंगे तो हम यहां पे इसकी आइमिया की फाइल और सिक्यूर्टी और नेटवर्क की फाइल को रीड करने के बाद अब हमें क्या करना है इसकी हेल्थ सुधारनी है तो हम जाएंगे व हमारा जो हमने उसका फाइल डंप लिया था हाब डंप लिया था अब उसके बाद हमने हेल्थ रिपोर्ट को सुधारने के बाद में क्योंकि अगर मैं प्रॉपर वीडियो डालता तो बहुत बड़ी वीडियो हो जाती तो इसलिए मैं वीडियो को थोड़ा सा सॉट करके झासे सुधार दें और उसके बाद हम राइट कर देंगे तो जो हमने डंप लिया था यहां पर हमने फिल फुल डंप किया है जिसमें फुल डंप में क्या होता है हमारे जो Android information है software है इसका system के file है वो सारी आजाएगी तो हमने वहां पर हाप डंप किया था इसके बाद हमने क्या किया है इस phone का proper full डंप पहले से read किया हुआ full dump था हमारे पास तो हमने proper पर इसमें क्या किया है full dump डाल दिया है read किया हुआ tested read किया हुआ एक चालू phone का सही phone का हमने यहां पर full dump डाल दिया है तो ऐसे आपके पास कभी भी phone आया friend तो आप बिलकुल उस phone को mmc को खोल करके आप उसका full dump ले करके किसी भी any dead phone में dead boot repair में आप उसको बहुत ही तरीके से काम कर सकते हैं तो हमने भी यह किया है friends इसमें full dump डाला है जिसमें हमें अलग से कोई भी फाइल डालने की ज़रूत नहीं है कोई भी फ्लेसिंग करने की अलग से ज़रूत नहीं है तो जब ही हमारा process complete हो जाएगा आप देख सकते हैं Android information side में आप identify करेंगे identify करने के बाद हमारा देखे Android version नीचे जो हमारा so हो रहा है 6.1 यह हमारा Android information so हो रहा और हमारी जो network की file है हम उस फाइलों को replace कर रहे है जिससे इसका proper genuine IMEI आ जाए वे था IMEI के साथ तो friend हम इसकी file को replace कर रहे है तो हम इसकी genuine file को हम replace कर रहे है और replace करने के बाद हम right कर देंगे क्योंकि यह file तब आपके पास test थी जब हमने इसको health repair करने थे उससे पहले आमने read कर ली थी dump के बाद हमने इसको roommate कर ली थी तो हमने right कर दिया write करने के बाद identify करना है आपको identify करने के पाद आपको special tax में जा करके factory सेट करना है क्योंकि बहुत से सब कुछ होने के बाद भी नहीं होता है तो यह मने AIDENTIFY कर दिया है UP FRIND हमें क्या करना है स्पैसल टाकस में जाना है और स्पैसल टाकस में जाने के बाद factory सेट कर देना है factory सेट होने के बाद आपकी जो size है वो जो user data की size है वो हमारा same हो जाएगा जो भी होगी हमारा user data और internal storage हमारी same होनी चाहिए तो अगर वीडियो हमारी अच्छी लग रही होगी तो like और subscribe करना विल्कुल भी ना भूले friends तो ऐसे ही मैं आपके लिए हमें सा content एक लेकर करके आता रहूंगा तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी क्योंकि अगर अच्छी लगी है तो like और subscribe करना विल्कुल भी ना भूलें friends तो यह जैसे ही complete हो जाएगा और उसके बाद हम निकालेंगे और board में fix करेंगे और सारी चीज़े आपको हम करके step by step करके दिखाने वाले हैं तो वीडि कर दो करेंगे और बदूदी लगी हैं तो यह जाएगे हो आपको हम वीडियोओ करेंगे तो यहिशे कर साहे हैं तो यह जाएगा दिखाएगे से एट जो फैनली आप देख सकते हैं यह फौन आ हमारा आउन को चुका है यह भई फोन है जैसे कि हमने आपको काम करके सारी चीचे दिखायी हुई है तो आप जैसा कि हमेसा आप यूटूब में देखते हैं आप कहीं भी देखते हैं आप फ्लैस करते हैं फ्लैसिंग में एरर आता है तो आप ये टूल वो टूल बहुत सारी चीज़े आप ट्राइ करते हैं फिर भी आपका नहीं होता है तो यह प्रॉपर नॉलज होने के ना कारण यह ऐसा कारण होता है कि आप उसे बाल बाल फ्लैस करते एरर आता है आपको एरर को फार्ट आप कितनी बार फ्लैस करेंगे टेस्ट पॉइंट को भी उखाड़ देंगे तो आप देख सकते हैं किसी टेक्शन ने इसमें रांगा का भी यूज किया हुआ है इसके टेस्ट पॉइंट पर तो फिलाल ऐसा कुछ भी नहीं है तो मतलब जो एरर आ रहा है उसको फाइंड करना आपको पता होना चाहिए बूट कर रहा है तो मैं आपको लास्ट तक दिखाऊंगा कि यह हमारा काम हुआ कि नहीं फाइनल तच दिखाता हूँ तो जैसा कि अब देर विक्ते हैं फाइनल हमारा ये फोन उन हो चुका है है तो हम इस से फाइनल आपको चालू करके दिखा देते हैं वह अपसी सकते हैं यहां पर ये हमारा कंप्रीटली प्रोसेस हो चुका है तो फेंड कोई बात नहीं यह फ दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो बताएगा जरूर और अगर आपको स्टेट अलेकों को जोइन करना है तो कली कोई कीजिए बाराव पार्च वजी के बीच में और अपनी सीटो बुक कराएए अभी हमारा में मार्च में जो बैच है वह आपको मिल जाएगा और कुसिस करो द करना आइसी के गलू पेस्टेट काटना आइसी लगाना अपके आप से हम सीप्यों इम्मसी पावर सबका काम कराएएंगे प्लस हम आपको पूरा सर्किट का नौलेज देंगे और लाइफ टाइम फ्री अपडेट अपको देंगे फ्री एक लास आपको देंगे कोई रीचा को हर तीन मेनी के बार में खुद परकते हैं कि कि इस च्ट्रों को क्या जरूवत है हम उसको कॉल करते हैं उसको अपडेट के लिए बुलाते हैं यूए फाई की बात करें और यूए फैस की बात करें हम दोनों चेंज करना आपको सिखाएंगे प्रॉपरली डैमेज उने प पैसा बढ़ बात करेंगे आहाँ आप समझ गए मेरी बात और जोइन करें इसर टेलिकॉम अच्छे बाफेस के विए थैंक्यू बढ़ी माच इसर टेलिकॉम जोइन करने वाला हर एक बच्चा बस कमर कसले महनत के लिए क्योंकि वो वो नाम कमाएगा जो उसने सोचा भी ने था और आमारे लाइब वीडियो डेली क्लास देखने के लिए फेस्बुक पर जाहिए और लिखिए इसर टेलिकॉम सच कीजिए उसको फॉल लाइब क्लास मिलेंगा बता चलेगा कि हमने कल का काम किया हमने उसे एक दिन पहले क्या काम किया जो हिंदुस्तान में कोई इंसिट्यूट कभी रिवील नहीं करता बद हम रिवील करेंगे ज्या अम हेलों करेंगे है अगोज कीजिए नियुक्तलिसक नोड अब ही और उसके अलावा भी अपर लोग कर सकते कीन अगशा काम सो हिंदुस्ति ने को आपको देख करी मैं आप दिमाग में डाल देता हूँ इन इंस टुडियन को अपना पर्सनल गिप देना है मेंने भाई अलग से एक गिप तुमें अलग दूँगा और वो कसम से बाइव अल्टीमेट होगा तो अभी दिमाग में रख लो अभी भी टाइम है बसी के लिए टाइमिंग मता हों आपर कितने बज़े कितने बज़े हैं कितने बज़े हैं